C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा सात के लिए Urdu की पाठ्य पुस्तक Apni Zaban भाग दो।
Apni Zaban, सातवीं जमात के लिए Urdu की दरसी किताब।
आइए सुनते हैं Apni Zaban भाग दो का पंद्रहवां सबक।
सबक पंद्रह। Do Gaj Zameen. मुसन्निफ टॉल्स्टॉय। सफ़ा नंबर एक सौ एक। बहुत दिन हुए रूस के एक गाँव में एक किसान रहता था। उसका नाम था Nachum. Nachum को इस बात का गम खाए जाता था कि वो एक बड़ी ज़मीन का मालिक नहीं है। वो चाहता था कि उसके पास इतनी ज़मीन हो कि कोई किसान उसकी बराबरी ना कर सके। उसी गाँव में एक बूढ़ी औरत रहती थी जो काफ़ी ज़मीन की मालिक थी। उसने अपनी ज़मीन बेचने का इरादा किया। गाँव के बहुत से लोगों ने अपनी-अपनी हैसियत के मुताबिक ज़मीन के छोटे बड़े टुकड़े खरीद लिए। Nachum भी ज़मीन खरीदना चाहता था, मगर उसके पास रकम कम थी। आखिर ज़मीन की मालिका इस पर राज़ी हो गई कि बकिया रकम वो साल भर बाद अदा करे। इस तरह Nachum ने भी थोड़ी सी ज़मीन खरीद ली। अब उसके पास पहले से ज़्यादा ज़मीन थी, मगर उसके दिल को इत्मीनान न था। उसका जी चाहता था कि वो एक बड़ा ज़मींदार बने। एक दिन Nachum अपने सहन में बैठा था कि एक मुसाफिर उधर से गुजरा। Nachum ने उसे आवाज़ दी और पूछा,
आप कहाँ से आ रहे हैं?
सफ़ा नंबर एक सौ दो। मुसाफिर ने बताया,
मैं वाल्गा नदी के उस पार एक ज़मीन देखकर आ रहा हूँ। वहाँ एक नई बस्ती बसाई जा रही है और लोगों को मुफ़्त ज़मीन दी जा रही है। इसके अलावा कोई चाहे तो ज़्यादा ज़मीन खरीद भी सकता है।
Nachum के तो दिल की मुराद बराई। वो अपनी ज़मीन और मकान बेच के वहाँ चला गया और सरकार से मिलने वाली ज़मीन के अलावा मज़ीद ज़मीन खरीद कर एक बड़ी ज़मीन का मालिक हो गया। उसने गाँव की बूढ़ी औरत को बकिया रकम भी अदा कर दी। नई जगह पर Nachum की दोस्ती नए लोगों से हुई। उनमें से कई ऐसे थे जिनके पास Nachum से ज़्यादा ज़मीन थी। चुनांचे उसे अपनी ज़मीन फिर छोटी लगने लगी। एक दिन एक ताजिर से Nachum की मुलाकात हुई। वो ताजिर मुख्तलिफ़ इलाकों में जा जाकर अपना माल बेचता था। उसने Nachum को बताया,
यहाँ से दूर बाशिकरों के इलाके में ज़मीन बहुत सस्ती है। बाशिकरों के पास ज़मीन बेहिसाब है, मगर वो खेती-बाड़ी करना नहीं जानते, मवेशी पालते हैं, इसलिए ज़मीन बहुत सस्ते दामों में बेच देते हैं। ये लोग बहुत सीधे साधे हैं, अगर इनके लिए तोहफे ले जाओ तो वो और खुश हो जाएंगे।
ये सुनकर Nachum की बाँछें खिल गईं और वो वहां के लिए रवाना हो गया। उसने बहुत से तोहफे तहाइफ खरीदे और एक नौकर को साथ लेकर बाशिकरों के इलाके की तरफ चल पड़ा। सफ़ा नंबर 103। सात दिन और सात रात का सफ़र करने के बाद उनकी घोड़ा गाड़ी बाशिकरों के इलाके में पहुंच गई। तोहफे पाकर बाशिकर बहुत खुश हुए और Nachum का शुक्रिया अदा करके पूछा।
हम आपकी क्या खिदमत कर सकते हैं?
Nachum ने कहा,
मैं आपकी कुछ ज़मीन खरीदना चाहता हूँ। हमारे पास बहुत ज़मीन है, आप जितनी और जिधर की ज़मीन चाहें पसंद कर लें।
एक लंबे कद का नौजवान जो खाल की टोपी पहने हुए था बोला, ये बाशिकरों का सरदार था।
ज़मीन की कीमत?
Nachum ने सवाल किया।
एक दिन के एक हज़ार रूबल।
सरदार ने जवाब दिया।
मैं समझा नहीं।
Nachum ने कहा।
मतलब ये कि एक दिन जितनी ज़मीन के अतराफ आप चक्कर लगा लेंगे वो एक हज़ार रूबल में आपकी हो जाएगी।
सरदार ने जवाब दिया। सफ़ा नंबर 104। Nachum ने खुश होकर कहा।
एक दिन में तो आदमी बहुत बड़ी ज़मीन के गिर्द चक्कर लगा सकता है।
सरदार ने जवाब दिया।
जी हाँ, मगर शर्त यह है कि जिस जगह से आप सूरज निकलते ही चलना शुरू कर देंगे, उसी जगह सूरज डूबने से पहले आपको पहुंचना होगा। अगर आप पहुंच गए तो जितना बड़ा चक्कर आप लगा लेंगे उसके अंदर की सारी ज़मीन आपकी होगी, और ना पहुंच पाए तो ना ही ज़मीन मिलेगी और ना ही आपकी रकम वापस होगी।
Nachum ने पहले ही से तय कर लिया था कि मशरिक से उभरते हुए सूरज की तरफ चलना शुरू कर देगा, दोपहर से पहले बाएं को घूम जाएगा और चक्कर लगाता हुआ शाम से पहले लौटकर टीले पर पहुंच जाएगा। भला Nachum को इसमें क्या ऐतराज हो सकता था। उसने फौरन ये शर्त मान ली। रात ज्यादा हो चुकी थी। Nachum सोने के लिए चला गया। सूरज की पहली किरण के साथ उसको अपना सफर शुरू करना था। उसने जल्दी से मुलाजिम को जगाया, तेजी से तैयार हुआ और फौरन सरदार की झोपड़ी में पहुंच गया।
सब बाशिकर वहां पहले ही पहुंच चुके थे। नाश्ता करके सूरज निकलने से पहले ही टीले पर जमा हो गए। Nachum को यहीं से अपना सफर शुरू करना था। सरदार ने उससे एक हजार रूबल लेकर अपनी टोपी में डाले और फिर टोपी जमीन पर रख दी। चुनांचे उधर सूरज ने मशरिक से झांका और इधर Nachum ने अपना पहला कदम उठाया। उसके पीछे पीछे कई बाशिकर जमीन में खूंटियां गाड़ते चले आ रहे थे। सफ़ा नंबर 105। तकरीबन पाँच किलोमीटर तक वो एक ही रफ्तार से चलता रहा, ना बहुत तेज ना बहुत आहिस्ता। इतनी दूर चलने के बाद उसके जिस्म में गर्मी आ गई। उसने अपनी वास्कट के बटन खोल दिए और जरा तेज चलने लगा। कोई पाँच मील और चलने के बाद उसे थकन महसूस होने लगी। सूरज भी अब काफी ऊपर आ गया था और उसकी किरणें आंखों में चुभने लगी थीं। Nachum ने सोचा,
अभी तो कोई पांच मील सीधा चलूंगा और फिर बाएं तरफ मुड़ जाऊंगा और सूरज के ऊपर आते ही वापसी का सफर शुरू कर दूंगा।
मगर वो जितना आगे बढ़ता जाता था उतनी ही हरियाली और ऊंची घास उसे नजर आती थी। इसका मतलब ये था कि आगे की जमीन ज्यादा जरखेज है। वो लालच में आकर बढ़ता गया और बाईं तरफ मुड़ना ही भूल गया। सफ़ा नंबर 106। Nachum जितना आगे बढ़ता जाता था उतनी ही अच्छी जमीन उसके पैरों तले आती जाती थी और ज्यादा से ज्यादा जमीन हासिल करने की उसकी हवस बढ़ती जाती थी। चुनांचे वो अपनी रफ्तार और भी बढ़ा देता था। अचानक उसकी नज़र अपने साए पर पड़ी जो उसके साथ-साथ दौड़ रहा था। इसका मतलब ये था कि सूरज मगरिब की तरफ ढल चुका था, लेकिन वो वापस मुड़ने के बजाय बाईं तरफ बढ़ता चला जा रहा था। वो सोचने लगा कि अब टीले की तरफ मुड़ना चाहिए, मगर जमीन के लालच ने उसे मुड़ने ना दिया और वो आगे बढ़ता ही गया। सूरज डूबने में अब ज्यादा देर ना थी, मगर अब तक उसे टीला दिखाई नहीं दे रहा था। उसकी सांस लोहार की धुंकनी की तरह चल रही थी। हलक में प्यास से कांटे पड़ गए थे, थकन से दम निकल रहा था, मगर वो दौड़ता गया, दौड़ता गया। डूबते सूरज की किरणें उसकी आंखों में चुभने लगीं और सामने का मंजर धुंधला सा हो गया। अब उसे टीला नजर आने लगा था। सूरज टीले के पीछे चला गया था, इसलिए वो टीले पर खड़े हुए लोगों के धुंधले साए देख सकता था। वो लोग हाथ हिला हिलाकर उसे बुला रहे थे, लेकिन उनकी आवाजें उसके कानों में नहीं पहुंच रही थीं, क्योंकि अभी काफी फासला बाकी था। सफ़ा नंबर 107।
Nachum ने अपनी रफ्तार और भी तेज कर दी। जैसे जैसे टीला नजदीक आता गया, उसकी जिद्दोजहद भी तेज होती गई। लेकिन अब पैर उसका साथ नहीं दे रहे थे। उनसे खून रिसने लगा था। कानों में सीटियां सी बजने लगी थीं। दिल बहुत तेज धड़क रहा था। दम फूलने लगा था और जिस्म पसीने में शराबोर था। मगर वो रुक नहीं सकता था। उसे एक बहुत बड़ी जमीन का मालिक जो बनना था। किसी न किसी तरह वो टीले के करीब पहुंच गया। लोग उसकी हिम्मत बढ़ा रहे थे।
और तेज और तेज। हाँ हाँ और तेज।
और तेज और तेज की आवाजें उसके कानों में गूंजने लगीं। वो टीले पर चढ़ने लगा। सरदार की टोपी उसे साफ दिखाई दे रही थी। फिर वो जान तोड़कर दौड़ने लगा, लेकिन तेजी से टीले पर चढ़ना आसान न था। वो बार-बार ठोकरें खा रहा था। उधर सूरज की किरणें टोपी के किनारों को छू रही थीं। अचानक Nachum जबरदस्त ठोकर खाकर गिर पड़ा। गिरते-गिरते भी अपना हाथ टोपी की तरफ बढ़ाया, मगर वो उसकी उंगलियों से अब भी कुछ दूर ही थी। सफ़ा नंबर 108। सूरज डूबने के साथ-साथ Nachum की जिंदगी का आफताब भी हमेशा के लिए गुरूब हो गया। उसके दिल की हरकत बंद हो चुकी थी। सरदार की टोपी और Nachum के बीच Do Gaj का फासला बाकी रह गया था। उसी जगह पर कब्र खोदकर Nachum को दफना दिया गया। हर इंसान की तरह Nachum के हिस्से में भी Do Gaj Zameen ही आई। मानी याद कीजिए। रूस,
एक मुल्क का नाम।
रकम,
रुपए, पैसे।
बकिया,
बाकी, बचा हुआ।
जमींदार,
जमीनों का मालिक।
वालगा,
रूस की एक नदी का नाम।
मुराद बर आना,
तमन्ना पूरी होना, मकसद पूरा होना।
मजीद,
ज्यादा।
बकाया,
बचा हुआ, बाकी, वो रकम जिसकी अदायगी दूसरे पर वाजिब हो।
बाशिकर,
रूस के एक कबीले का नाम जो मवेशी पालता है।
मवेशी,
पालतू जानवर, वो चौपाए जिनसे खेती बाड़ी के कामों में मदद ली जाती है।
ज़रख़ेज़ ज़मीन,
उपजाऊ जमीन, वो जमीन जिसमें पैदावार ज्यादा हो।
रूबल,
रूसी सिक्का।
ऐतराज़,
बात काटना, राय से इख्तलाफ करना।
कतार,
लाइन, सफ।
सरदार,
हाकिम, अफसर।
टीला,
पहाड़ी, मिट्टी का तोदा।
वास्कट,
बगैर आस्तीन की जैकेट।
बोझल,
भारी।
हवस,
हिर्स, ज़्यादा लालच।
गम खाना मुहावरा,
कुढ़ना या अंदर ही अंदर दुख बर्दाश्त करना।
हैसियत के मुताबिक,
बिसात के बराबर, मकदूर भर अपनी हालत के मुताबिक।
बाछें खिलना मुहावरा,
बहुत खुश होना।
हाथों हाथ लेना मुहावरा,
खुश आमदीद कहना, गर्म जोशी से इस्तकबाल करना।
जान तोड़कर,
पूरी ताकत लगाकर।
जिंदगी का आफताब गुरूब होना,
मर जाना, ज़िंदगी का सूरज डूब जाना।
जिद्दोजहद।
मुसलसल कोशिश, लगातार मेहनत।
सफ़ा नंबर 109। सोचिए और बताइए। सवाल एक,
Nachum की क्या ख्वाहिश थी?
सवाल दो,
मुसाफिर ने Nachum को कौन सी खुशखबरी सुनाई?
सवाल तीन,
खुशखबरी सुनकर Nachum ने क्या किया?
सवाल चार,
ताजिर ने Nachum को क्या मशवरा दिया?
सवाल पाँच,
बाशिकरों ने Nachum की क्या तवाज़े की?
सवाल छः,
बाशिकरों के सरदार ने ज़मीन फरोख्त करने की क्या शर्त रखी?
सवाल सात,
Nachum आगे क्यों बढ़ता चला गया?
सवाल आठ।
Nachum का ये अंजाम क्यों हुआ?
सफ़ा नंबर 110। दिए हुए लफ्ज़ों को अपने जुमलों में इस्तेमाल कीजिए।
हैसियत,
इत्मीनान,
बकाया,
कतार,
तवाज़े,
रफ्तार,
सफ़र,
ज़रख़ेज़,
लालच,
कब्ज़ा,
एहसास,
शराबोर। वाहिद से जमा और जमा से वाहिद बनाइए।
रकम,
तोहफ़े,
मतलब,
अतराफ़,
शर्त,
ऐतराज़,
टोपी,
एहसास,
मंजर,
सीटियाँ,
उंगलियों,
हरकत।
खूंटियाँ।
बताइए कि ये जुमले सही हैं या गलत। एक, बूढ़ी औरत ने अपनी ज़मीन बेचने का इरादा किया। सही या गलत?
दो, Nachum चाहता था कि वो एक बड़ा जमींदार बने, सही या गलत?
तीन, बाशिकरों के पास ज़मीन कम थी, सही या गलत?
चार, हर झोंपड़ी के पीछे मोटर गाड़ियाँ बंधी होती थीं। सही या गलत?
पाँच, मैं आपकी ज़मीन खरीदना चाहता हूँ, सही या गलत?
छह, सरदार ने उससे दो हज़ार रूबल लेकर अपनी टोपी में डाले। सही या गलत?
सात, हमारा मुलाजिम इस टोपी के पास मौजूद रहेगा, सही या गलत?
आठ, दूर दूर तक टीला दिखाई न देता था। सही या गलत?
नौ, लोग उसकी हिम्मत घटा रहे थे, सही या गलत? सफ़ा नंबर 111। खाली जगह को भरिए।
एक, Nachum भी खाली जगह खरीदना चाहता था।
दो, लोगों को खाली जगह ज़मीन दी जा रही है।
तीन, एक दिन खाली जगह से Nachum की मुलाकात हुई।
चार, एक दिन में तो आदमी बहुत बड़ी ज़मीन के खाली जगह चक्कर लगा सकता है।
पाँच, उसके पीछे पीछे कई खाली जगह ज़मीन में खूंटियाँ गाड़ते चले आ रहे थे।
छः, सूरज की किरणें उसकी खाली जगह में चुभने लगी थीं।
सात, वो खाली जगह में आकर आगे बढ़ता गया और बाएँ तरफ़ मुड़ना ही भूल गया।
आठ, उसकी सांस खाली जगह की तरह चल रही थी।
नौ, लोग उसकी खाली जगह बढ़ा रहे थे।
दस, सरदार की टोपी और Nachum के बीच खाली जगह का फासला बाकी रह गया था। इन लफ्ज़ों के मुतज़ाद लिखिए।
इत्मीनान,
ज़रख़ेज़,
मौजूद,
बोझल,
धुंधला।
गुरूब। सफ़ा नंबर 112। गौर करने की बात।
ये कहानी रूस के मशहूर मुसन्निफ टॉलस्टॉय की है। टॉलस्टॉय आलमी शोहरत रखने वाले अदीब थे। उन्होंने कई नॉवल और अफसाने लिखे हैं। उनके नॉवल जंग और अमन को सबसे ज़्यादा मकबूलियत हासिल हुई। उनकी तहरीरों में इस्लाही पहलू बहुत नुमायाँ हैं।
इस कहानी में Nachum नाम के एक किरदार के ज़रिए ये बताने की कोशिश की है कि इंसान हिर्स व हवस में फंसकर किस तरह अपना नुकसान कर बैठता है।
इंसान की ज़रूरियात महदूद होती हैं, उसकी हवस लामहदूद है। ये एक निहायत दिलचस्प, सादा और खूबसूरत अंदाज में लिखी गई कहानी है।
इसे पढ़कर इंसान सोचने पर मजबूर हो जाता है और इस नतीजे तक पहुँचता है कि हर इंसान की ज़िंदगी का अंजाम यकसां होता है। सबके हिस्से में बिलाखिर Do Gaj Zameen आती है। इसलिए लालच में अपनी ज़िंदगी को खराब करना दानिशमंदी नहीं है।
इसी के साथ Apni Zaban भाग दो का पंद्रहवां सबक यहाँ ख़त्म हुआ। इसके बाद सबक सोलह आता है। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.